श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। हम सभी जानते हैं कि कल 29 जुलाई को शनिवार के दिन एकादशी तिथि पड़ रही है। देखो, अभी सावन मास का पवित्र महीना चल रहा है और सावन मास में इस बार पुरुषोत्तम मास लगा हुआ है, यानी कि अधिक मास चल रहा है और इस अधिक मास में ये एकादशी पड़ी है। देखो, ये एकादशी कमला एकादशी है, जिसे पदमिनी एकादशी कहते हैं, पुरुषोत्तमी एकादशी भी कहते हैं और आज के दिन ब्रह्म योग और इंद्र योग दोनों की युति भी बनी हुई है। तो आज के इस वीडियो में मात्र हम आपको तीन महा उपाय बताएंगे जो कि आपको कल के दिन एकादशी पर करना है। देखो, शनिवार की एकादशी है, बहुत ही खास एकादशी है। पहला जो उपाय होगा वो विशेषकर आपकी सारी समस्या, कष्ट को दूर करने के लिए होगा। दूसरा जो उपाय होगा वो आपके जीवन को भाग्यशाली बनाएगा, आपका शनि दोष को दूर करेगा, साथ ही साथ आपकी समस्याएं जो हैं उन्हें दूर करेगा। और तीसरा जो उपाय है, आपके पितृ आप पर प्रसन्न हो जाएंगे और आपकी समस्त मनोकामना परिपूर्ण हो जाएगी। तो देखो, आज के इस वीडियो में तीन प्यारे से उपाय के बारे में हम बात करेंगे, बिल्कुल ध्यान से समझना। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें और कमेंट में सच्चे शिव भक्त हैं तो ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें। देखिए, एकादशी के दिन जो भी व्रत करता है वो भी ये उपाय कर सकता है, जो व्रत नहीं करते हैं वो भी ये उपाय कर सकते हैं। देखो, बहुत ही प्यारे से उपाय हैं, समझने का प्रयास करना। सबसे पहला उपाय, सबसे पहला उपाय विशेषकर उन लोगों को करना चाहिए जिन लोगों के घर में आर्थिक समस्या है, जिन लोगों के घर में धन टिकता ही नहीं है, यानी कि 100 कमाते हैं और 200 खर्च हो जाते हैं, मतलब आमदनी कम है और खर्चा ज़्यादा होते जाता है और इस चक्कर में वो लोग लोन ले लेते हैं, कर्ज ले लेते हैं। तो इसीलिए जिन लोगों के घर में भी ऐसी समस्या है, देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे ऊपर काल सर्प दोष होता है, पितृ दोष लगा हुआ होता है, पितृ हमसे प्रसन्न नहीं होते हैं या किसी घर के कुल देवी देवता प्रसन्न नहीं होते हैं, जिसके कारण हमें कई प्रकार की समस्याओं को झेलना पड़ता है। तो इस चक्कर में हमें कई प्रकार की परेशानियां होती हैं। तो आज के इस वीडियो में जो हम उपाय बता रहे हैं ये आपको विशेषकर शनिवार की एकादशी पर करना है, जो कि कल के दिन है। आपको क्या करना है, देखो, आपको शनिवार के दिन सबसे पहले सामग्री समझ लीजिए, आपको पीपल के वृक्ष के वहाँ पर जाना है। अब देखो, पीपल के वृक्ष के वहाँ पर नीचे अगर घिरा हुआ कोई पत्ता हो, ठीक है, तो वो आप ले सकते हैं। अगर घिरा हुआ पत्ता नहीं है तो आप पीपल के पत्ते को तोड़ सकते हैं। कैसे तोड़ना है देखो, समझना। सबसे पहले भगवान विष्णु माता लक्ष्मी से प्रार्थना करना है कि हम ये पीपल का पत्ता तोड़ रहे हैं हमारी क्रिया के लिए, इसीलिए हम ये लेकर के जा रहे हैं। आप उनसे प्रार्थना करके आप एक पीपल का पत्ता तोड़ सकते हैं, ठीक है।
तो आप तोड़ सकते हैं, नहीं तो आप सबसे पहले नीचे गिरे हुए हो तो वो सबसे पहले ले लें, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर आप तोड़ भी सकते हैं। क्या करना है, उस पीपल के पत्ते को शुद्ध जल डाल करके उसे साफ करना है, शुद्ध करना है और उसके बाद आपको ये उपाय करना है। देखो, एक पीपल का पत्ता ले लिया, साथ में एक तांबे का पात्र लेना, उसके अंदर आपको गुड़ डालना है, ठीक है। तांबे के पात्र के अंदर जल भर देना, थोड़ा सा गुड़ डालना और साथ में लेना है ग्यारह काले तिल के दाने। ये तीनों सामग्री लेकर के आपको आपके घर के सबसे नज़दीक में, देखो ये उपाय कहाँ कहाँ कर सकते हैं। आपके घर पर अगर आपके घर के आसपास कोई भी पीपल के वृक्ष के नीचे अगर भगवान शिव का वास है तो वहाँ पर ये उपाय कर सकते हैं, पहली बात। नहीं तो आपके घर के आसपास जो भी शिव मंदिर है वहाँ पर आप जाकर के ये उपाय कर सकते हैं। देखो करना क्या है समझना, पीपल का पत्ता अगर तोड़ रहे हो तो सूर्यास्त के पहले पहले तोड़ लेना और ये क्रिया आप कभी भी कर सकते हैं एकादशी के दिन। आपको क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में जैसे गए, ये काले तिल के दाने जल के पात्र के अंदर आपको डालना है पितरेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए। आ गई आपको बात समझ में। पितरेश्वर महादेव से क्या होगा कि आपके पितृ जो हैं वो तृप्त होते हैं, पितृ जो हैं वो प्रसन्न होते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पितरेश्वर महादेव, देखो स्क्रीन पर आपको नाम लिखा हुआ मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, एक जो पीपल का पत्ता लेकर के आए हैं वो पीपल का पत्ता भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। अर्पित कैसे करोगे, चिकना वाला साइड भगवान शिव को स्पर्श होना चाहिए, ठीक है। देखो समझना, पूरी बात समझना। देखो पीपल का पत्ता आपने शुद्ध करके उसके बाद ही आपको अर्पित करना है। अब आपके हाथ में जो तांबे का पात्र है जिसके अंदर गुड़ डाला था और काले तिल डाले थे, गुड़ और काले तिल दोनों भगवान विष्णु को प्रिय हैं और इस गुड़ और काले तिल से भगवान शिव के शिवलिंग का अभिषेक करना है पीपलेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए। आ गई आपको पसंद में। पीपल का पत्ता भी चढ़ाओगे तब भी आपको पीपलेश्वर महादेव का नाम लेना है और आपकी जो भी मनोकामना है वो बोलना है और उसके बाद एक लोटा जल या आप अर्पित कर देना। ये उपाय केवल एकादशी के दिन करना है। अगर आपके जीवन में आपकी आमदनी कम है तो आपको ये उपाय करना चाहिए। कर्ज अगर बार बार आपके घर वाले ले लेते हैं तो आपको ये उपाय करना चाहिए। बहुत ही प्यारा सा उपाय है, ज़रूर इस उपाय को कल के दिन करना। ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। देखो दूसरा उपाय भी बहुत ही ज़्यादा खास है, आपको भाग्यशाली बनाने के लिए, आपके शनि दोष को दूर करने के लिए और आपकी समस्त समस्याओं को दूर करने के लिए। देखो करना क्या है, थोड़ा सा पीला चंदन लेना है, ठीक है। पीला चंदन का जो पाउडर आता है वो भी ले सकते हैं, उसके अंदर शुद्ध जल मिला करके पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। पीला चंदन लेना है, साथ में लेना है एक तांबे के पात्र के अंदर जल और साथ में लेना है काले तिल। ये भी उपाय आपके भाग्य का उदय करने वाला है। देखो करना क्या है, शनिवार के दिन, देखो शनिवार के दिन एकादशी पड़ी है और एकादशी के दिन कुछ भी पीली चीज़ हम अगर भगवान शिव को अर्पित करते हैं तो भगवान विष्णु बहुत ही प्रसन्न होते हैं और वो प्रसन्न होते हैं तो हमारे भाग्य का उदय हो जाता है। तो देखो हम हल्दी का उपयोग नहीं करते हैं, शिवलिंग पर हम हल्दी अर्पित नहीं करते हैं, तो उसी के रूप में हम अर्पित करते हैं पीले रंग का चंदन। आपको क्या करना है, पीला चंदन और तांबे के पात्र के अंदर जल और काले तिल लेकर के भगवान शिव के मंदिर में जाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो काले तिल हैं वो आपको श्रम्भेश्वर महादेव का स्मरण करना है और जल के पात्र के अंदर आपको काले तिल डाल देना है, ठीक है। अब आपके पास जो पीला चंदन है, पीले चंदन का आपको लेपन करना है, शिवलिंग के ऊपर पूरा लेपन करना। देखो लेपन आपके सीधे हाथ से करना और आप ये सोचना कि मेरे भाग्य की जो रेखा है ये पीले चंदन से सब मेरी भाग्य की जो रेखा है वो प्रबल हो जाए। आप जब लेपन करेंगे तब आपको ये प्रार्थना करनी है कि मेरे जो हाथों की लकीरें हैं ये बदल जाए, मेरी जो रूठी किस्मत है वो चमक जाए। ऐसी कामना करते हुए आप पीला चंदन लगा लेना। देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास करूँ, पीला चंदन लगा लिया। अब आपको तांबे के पात्र के अंदर जो काले तिल वाला जल है वो आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको अर्पित कर देना है। देखो काले तिल शनिदेव को भी प्रिय हैं और इस प्रकार से आप ये अर्पित करेंगे तो शनि दोष भी दूर होगा और पीला चंदन से लेपन करने से आपके भाग्य का उदय होता है और आपकी समस्त समस्याएं दूर होती हैं। तो ये उपाय आपको करना है कल के दिन, शनिवार की एकादशी के दिन। ये हो गया दूसरा उपाय। अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। देखो तीसरा उपाय जो है बहुत ही प्यारा उपाय है। मात्र दो लोटे जल लेना है। सावन का पवित्र महीना चल रहा है, अधिक मास चल रहा है और इस अधिक मास की ये एकादशी है। देखो क्या करना है, दो लोटे जल ले लिया आपने। अब आपको क्या करना है, जिसे पूज्य गुरुदेव ने बताया था कि दो लोटे जल आपको अर्पित करना है। आपको ये दोनों लोटे ले जा करके भगवान शिव के मंदिर में ले जाना है। सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। दोनों लोटे में जल भर लिए। अब आपको क्या करना है, दोनों हाथ से इन दोनों लोटे को पकड़ना है और आपको सबसे पहले गणेश जी वाले स्थान पर अर्पित करना है जल, ठीक है। फिर कार्तिकेय जी वाले स्थान पर अर्पित करना है जल, फिर माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर जल अर्पित करना है, फिर पार्वती माता के हस्त कमल के वहां पर अर्पित करना है। देखो वन टू थ्री फोर इस प्रकार से आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। और उसके बाद पांचवें में भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको पूरा जल जो है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको अर्पित कर देना है। जिसे आपने अर्पित करा, दोनों लोटे जल, जो जिसे आपने पूरा जल अर्पित कर लिया, उसके बाद जोर से आपको स्वधा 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 आपको तीन बार नाम लेना है। आपकी समस्त परेशानियां, समस्त पितृ दोष भी इससे दूर हो जाएंगे। क्योंकि देखो स्वधा जो है वो पार्वती जी की नानी है और पितृलोक में निवास करती हैं, और अगर आपके पितृ तृप्त नहीं है तो इस उपाय से पितृ भी तृप्त हो जाएंगे और पितृ दोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाएगा। तो ये उपाय भी आपको इस शनिवार की एकादशी पर करना है, मौका गंवाना नहीं है। तो देखो हमने आपको तीन महा उपाय बताए हैं। सबसे पहला पीपलेश्वर महादेव का, दूसरा जो होगा श्रम्भेश्वर महादेव का उपाय होगा, और तीसरा जो उपाय होगा वो स्वधा वाला उपाय है। तो तीनों में से जो उपाय आपको लगता है आप करिए, बिल्कुल शुद्धता से करिए। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, बिल्कुल प्रयास करूंगा आप तक आपके जवाब पहुंचाने का। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।